और चलिए भड़ते अगले सेग्मेंट की ओर यूपी में विधान सभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं चुनावी सरगर्मिया तेज हैं तो जाहिर है कि नेता जी भी उसमें व्यस्त होंगे लेकिन व्यस्त होने के साथ साथ एक बड़ी चुनौती भी यहां नेता जी के लिए है लेकिन इस चुनौती को पार करने के लिए नेता जी क्या कर रहे हैं वो दरसल फिट कितने हैं फिट होंगे तब शिट होंगे हम बात कर रहे है उनने टावों की जो खुदको व्यस्त चेडियूल के बावजूत फिट रहते हैं पर फिट रहने के लिए वो करते क्या jeaf है कर दो कि अग्राइख से जो फतेप शीक्री से जो विधाइख है योगी सरकार में मंत्री हैं चोधरी उधैबान जी वह सुभध अपने लिए थोड़ा वक्त निकालते हैं क्यों क्यों कि विधाइख अगर फिट हैं तो ही हिट होंगे हमारे साथ हैं इस समय पार्क में का रहता है सभ्यकर शेडूल मैं हमेसा कितने बज़े भी सोई देर रात में लेकिन प्राता है सूर उद्रय से पहले मैं उठने का प्रयास करता हूं उठते ही मैं पहले अपनी गौशाला में जाता जो मेरे आवास पर ही है, गवशाला मैं अपनी गायों की पूजा करके, उनकी थोड़ी बहुत सुस्मा और सेवा हलकी पतली करके, फिर मैं मेरे यहां लंगूर है, मेरे पास बत्के हैं, मेरे पास चड़ियां हैं, उन सब के साथ कि लोल मारता हूं, खेलता हूं. मैं नेमित पूरे जीवन 14-16 घंटे काम करता हूं, और प्राताय मेरी जीवन शैली 5 बजे से सुरू होती है, और लगभग रात को 11 बजे मैं विस्तर पर जाता हूं, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि पूरी रात सफर करना पड़ता है, पूरी रात, और दिन में काम करना पड प्रवास लगे हूं, मैंने यहां आगरा में काम किया, और मुझे मेरठ अगले दिन पहुचना है, या मुझे बनारस अगले दिन पहुचना है, तो पूरी रात सफर करना और पूरे दिन काम करना उसमें से भी सुबह चंद मिनट ब्यायाम और प्राणायाम के लिए जरूर झाले के लिए झाले की रवी